स्वागत है आप सभी का दोस्तों मेरे चैनल प्रोग्रामिंग वित नितन में आज मैं इस वीडियो में एक ऐसे ट्लाउट प्लेटफॉर्म के बारे में आपको बताने वाला हूँ जिसके आप पाइथन प्रोग्रामिंग कर सकते हैं और आपको कोई additional software भी install नहीं करना पड़ेगा पाइथन प्रोग्रामिंग करने के लिए ना ही आपके computer में ना ही आपके mobile में तो मैं इस वीडियो में आपको बता हूँआ कि इस cloud platform को computer और mobile दोनों पे कैसे use कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं ये tutorial सबसे पहले आपको क्या करना है आपको Chrome ब्राउजर को open करना है यहाँ पे search बार में आपको लिखना है Google collab जैसे यह आप यह type करेंगे और enterprise करेंगे तो यह search result आ जाएगा और यहाँ पे जो first link है इसके उपर आपको click करना है इसके बाद जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे यह Google collab का जो page है वो open हो गया है आपको यहाँ पे पहले sign in करना है अपने account पे जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे Google Colab, एक Dialog Box आपके पास आया है, पीछे आप देख सकते हैं, आपको जो अकाउंट है, वो लोगिन हो गया है, अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ से New Notebook ओपन करना है, New Notebook आप जैसे ओपन करेंगे, तो यहाँ पे एक New Terminal आपके सामने ओपन हो जाएगा, तो जैसे ही आप New Notebook के ओपर क्लिक करेंगे, इस तरह का यह जो एक नया टर्मिनल है, यह एक नया Notebook है, आपके सामने ओपन हो जाएगा, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हर 2-3 सेकेंड के ओपर आपको लिख के आएगा, All Changes Saved, इसका मतलब यह जो सारी चीज़े हैं, यह आपके ड्राइब के ओपर सेव होती जा रही है, और यह जो Google Colab है, यह ड्राइब के ओपर आपकी सारी चीज़े को सेव करता जा रहा है, इसका मतलब आप इसको कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, जब भी चाहें, और क्योंकि यह Cloud Platform के ओपर यूज हो रहा है, आप गूग इसके और सबसे बड़ी आचीब यह है, कि आप इसको किसी भी प्लेस से एक्सेस कर सकते हैं, इसका मतलब अगर आप यह जो प्रोग्रामिंग होता हो दिख रहा है, तो यहां पना लेका A इकवस तो 5, एंटर प्रस करा, इंटर प्रस करा, मैंने लेका B इकवस तो 10, एंटर प्रेस करें मैंने लिखा c equals to a plus b और फिर मैंने आप लिखा print inverted comma sum of two number is अब जैसे मैंने यतना लिखे यह जो icon है इसको प्रेस करा तो यह program run होना शुरू हो गया है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर लिख्या है initialization connected और यह run होके आपको output देदेगा 15 तो आप देख सकते हैं कि कितरा easy है python की programming यहां पर करना और बिना किसी edition software को install करें बिना किसी ID को install करें आप cloud platform पर programming कर रहे हैं और यहां पर python की किसी भी तरह की programming जो है वो आप कर सकते हैं अब मैं तीनों का type प्रेंट कर वाँगा तो जो programming आप यूज करते हैं python के लिए वही same programming आप यहां पर यूज कर लिए कुछ भी different नहीं है क्योंकि यह python ही है बट यह बस cloud platform के उपर run हो रहा है बाकि code जो है वो एकदम सेम रहेगा तो आप जैसा की देख सकते हैं यह जो है वो float type का variable है बी जो है वो string type का variable है और C जो है वो integer type variable है तो बिलकुश सेम python की programming है जैसा आप python की programming करते हैं सेम आप वैसा यहां पर सब कुछ यूज करना है कुछ भी different नहीं है और आप file के उपर click करके जैसे save हो का सकते हैं तो यह जो आपकी drive है उसके उपर save हो जागा और वैसे भी automatically save होता रहता है अब मैं आपको यही चीज mobile से करके बताऊंगा तो mobile पर करने के लिए आपको क्या करना जाएगा mobile पर करने के लिए आपको सबसे पहले play store पर जाना है वहां पर आपको लिखना है google collab तो यह जो application आपको दिखाई दे रहा है screen पर यह आपको download कर लेना है अपने mobile में अब इसे आप open ज़रेंगे यहाँ पर लिखके आया है click below to open google collab तो इसके उपर मैंने click करा यहाँ आप देख सकते हैं यह एक dialogue box आया है जैसा कि dialogue box हमेशा हमारे पास आता है जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे computer screen पर लिखा हुआ है untitled1.ipynb सेम ऐसा ही मेरी mobile screen पर भी यहाँ पर एक previous program बना हुआ दिख रह जैसा कि आप देख रहे हैं यह load हो रहा है देखिए जो program मैंने मेरे system पर बनाया था क्योंकि वही account मेरे mobile में भी connected है तो सेम वही program जो है वो यहाँ पर भी मुझे मिल गया है और जैसा वहाँ मैंने उसे बनाया था वैसा का वैसा सेम मुझे यहाँ पर देख रहा है इसके आ पुराने program के अंदर तो मैं यहाँ पर उसको use करता हूँ print इतना लिखने के बाद मैंने जो arrow का icon है इसके उपर click करा तो यह run होना शुरू हो जाएगा जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर error आ गई है और सेम आप देख सकते हैं मेरे computer screen पे भी वो चीज वहाँ पर आने ल okay क्योंकि यह जो है यह string library का function है यहाँ पर आपको क्या करना है इस program को change करना है क्योंकि जो यह is lower function होता है यह इस तरह से work करता है अब मैं इसे run करता हूँ देखे मैं आप इसे run करा यहाँ पर आगा true तो यह यह चेक कर रहा है कि जो मेरा string है वो lower है कि नहीं है तो आप computer में क्या होता है कि जैसे ही मैंने यह code यहाँ पर run करा जो new line है वो automatically आ जाती है यहाँ पर new line करने के जो आपको उपर icon दिख रहा है plus angle bracket का इसके उपर आपको click करना है तो new line आपको आ जाएगी programming करने के लिए अब मैं यहाँ पर वापस से ही वो function यूज करता हूँ print b.is upper यह मैंने दूसरा function यूज करा है और मैं इसे run करता हूँ यहाँ पर देखी है false आ गया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप python की programming कर सकते हैं जैसे python की programming होती है वैसी और अब अगर मैं इसे save करता हूँ यह जो तीन बार्स आपको दिख रहे हैं इसके पर click करता और file के अंदर जाता हूँ और यहाँ पर इसे save कर देता हूँ देखें यहाँ लिख्या रहा है saving saved successfully अब मैं इसे यहाँ से refresh करता हूँ मेरे browser से computer के browser से देखें यहाँ पर यह सारा जो है वो save करा हूँआ मुझे मिल गया है तो इसका मतलब यह जो है यह मेरा जो program है यह कितन इसे device से access कर सकता हूँ क्योंकि यह cloud पर है तो यह सारी चीजों को save करता जाएगा और यही सबसे अच्छा feature है cloud कर प्रोग्रामिंग करने का और इतना easy तरीके से आप बिना किसी ID के बिना किसी extra software के python की programming कर पा रहे हैं वो भी cloud platform पर तो यह google का सबसे अच्छा feature है क्योंकि ज प्रोइट करवाए हैं तो आप python को easily mobile system यूज कर सकते हैं वो भी synchronize करके वो भी cloud platform है तो आप लोग इस चीज़ को जरूर ट्राय करके देखिए ट्राय करने के बाद अगर आपको लगता है कि आप तो python यूज करना चाहते हैं अपने mobile में अपने computer में easy way में वो आप कर पा रहे हैं तो मेरे इस वीडियो को जरूर लाइक करिए इसे share करिए मेरे चैनल को subscribe करिए और दूसरे लोगों तक भी इस वीडियो को पहुचाईए जिनने इसकी जरूवत है ताकि वो लोग भी इस वीडियो से कुछ सीख सकें और ये वीडियो उनके भी काम आ सकें तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में एक टूटरल के साथ में तब तक के लिए धन्यवाद stay safe stay at home